दर्शकों, हम मार्च के महीने में प्रवेश करने जा रहे हैं तो हम सबके मन में एक थोड़ी जिज्ञासा रहती है, थोड़ा एक चिंता बनी रहती है कि ये हमारे लिए कैसे रहने वाला है, यानी ये जो ग्रह गोचर की स्थिति बनने वाली है मार्च में, वो हमारे जीवन पे किस प्रकार का प्रभाव डालेगी, हमारे पर्सनल लाइफ को लेके या हमारी प्रोफेशनल लाइफ को लेके। हरे कृष्ण दर्शकों, मैं आचार्य पूजा आपका Vedic Astro Kendra में स्वागत करती हूँ। जैसे कि हमने आपको बताया कि हमारे मासिक राशिफल आदेश की जो श्रृंखला हमने शुरू कर रखी है, हमने अब तक आपको 10 राशि तक के बारे में हम बता चुके हैं, यानी मकर राशि तक के बारे में हम आपको बता चुके हैं पूरे विस्तार से। अगर आपका कुछ मिस हो गया है या आपने नहीं देखा है तो हमारे प्लेलिस्ट में सर्च करके अपनी राशि, जन्म राशि या लगन राशि के अनुसार देख सकते हैं। आज की श्रृंखला में यानी आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे हमारी 11वीं राशि कुंभ राशि के बारे में, यानी जो कुंभ राशि के जातक हैं उनके लिए मार्च का महीना कैसे रहने वाला है। तो उसको समझने के लिए सबसे पहले हम ग्रह गोचर की स्थिति को समझेंगे, उसी के आधार पर हम विश्लेषण निकालेंगे। तो जो ग्रह गोचर की स्थिति कुछ इस प्रकार बनी है कि जो लग्नेश शनि आपके लगन में ही गोचर कर रहे हैं, साथ में सूर्य और बुध भी गोचर कर रहे हैं। तृतीय भाव में आपकी जो है बृहस्पति और शुक्र के साथ गोचर कर रहे हैं और तृतीय और नवम भाव में राहु केतु की स्थिति बनी हुई है। चतुर्थ भाव में मंगल गोचर कर रहे हैं, लेकिन इस गोचर में कुछ परिवर्तन भी आपको देखने को मिलेगा क्योंकि 12 मार्च को शुक्र है वो आपके मेष राशि के साथ जाएंगे और राहु के साथ युति बनाएंगे। 13 मार्च को मंगल जो है चतुर्थ भाव से पंचम भाव में जाएंगे, मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। इसके अलावा सूर्य जो है 15 मार्च को बृहस्पति के साथ युति बनाएंगे, द्वितीय भाव में प्रवेश करेंगे, यानी मीन राशि में प्रवेश करेंगे। और यहीं पर अगले दिन बुध भी आएंगे और युति बनाएंगे इन दोनों ग्रह के साथ, यानी 16 मार्च को। तो ये कुछ स्थिति ग्रह गोचर की बन रही है, तो इसी आधार पर हम समझेंगे कि ये आपके जीवन पर किस प्रकार का प्रभाव डालेंगी। तो सबसे पहले हम स्वास्थ्य के बारे में बात कर लें, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो मार्च का महीना आपके लिए सामान्य से कुछ बेहतर रहने वाला है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी समस्या आपको झेलने पड़ सकती है, कुछ देखने को पड़ सकती है, जैसे नर्वस से, से संबंधित समस्या हो सकती है, घबराहट से संबंधित समस्या हो सकती है, क्योंकि अष्टमेश बुध लग्नेश शनि के साथ लगन में ही युति बना रखे हैं। त्वचा से संबंधित समस्याएं, कुछ इन्फेक्शंस आपको देखने को मिल सकता है। साथ ही सूर्य के कारण आपको कुछ सांस से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं या हड्डियों से संबंधित कुछ समस्याएं हो सकती हैं। मध्य मार्च के बाद आप इन समस्याओं में काफ़ी कमी देखने को पाएंगे, क्योंकि जब बुध जो है दूसरे भाव में प्रवेश करेंगे सूर्य के साथ, तब आप देखेंगे आपकी समस्या धीरे धीरे कम हो रही हैं। इसके अलावा अपने खान पान का आपको विशेष ध्यान रखना होगा, अपने इम्यून सिस्टम पर आपको काम करना होगा, क्योंकि कुछ कमजोरी की वजह से आपको दिक्कत हो सकती है, तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना होगा। अगर कुल मिला के खान पान अगर आपका अच्छा है और योग और मेडिटेशन और व्यायाम आप कर रहे हैं तो आपको कोई ज़्यादा बड़ी समस्या नहीं होंगी। तो दर्शकों, बात कर लेते हैं हमारी जो मकर कुंभ राशि वालों के लिए शिक्षा और करियर के क्षेत्र में मार्च का महीना कैसे रहने वाला है। तो कुंभ राशि वालों की अगर बात करें तो शुरुआत काफ़ी अच्छी रहने वाली है, क्योंकि पंचमेश बुध है आपके लग्नेश के साथ गोचर कर रहे हैं, युति बनाकर बैठे हैं, तो अच्छा खासा सफलता आपको देखने को तो मिल सकती है। लेकिन क्योंकि बुध आपके अष्टमेश के भी स्वामी हैं और लगन में बैठे हैं, तो रुकावट भी आपको देखने को मिलेगी, कुछ ऑब्स्टेकल्स या अवरोध आपको देखने को मिलेगा, जिससे आप चाहेंगे कि हो सकता है कि आपको लगेगा कि आज आपका इसमें ब्रेक हो गया या शिक्षा में कुछ ब्रेक हो गया है। काफ़ी सावधानी आपको बरतनी होगी, कुछ ऐसा टेम्परेरी सिचुएशन को देखकर ऐसा निर्णय ना लें जो आपको आगे जाके पछताना पड़े, क्योंकि 16 मार्च को बाद आप इस स्थिति में काफ़ी परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी सुधार आपको देखने को मिलेगा। साथ ही मंगल का 13 मार्च को आपके पंचम भाव में गोचर करना आपके उत्साह में और भी बढ़ोतरी करेगा, साथ ही आपको आगे लड़ने के लिए भी शक्ति और ऊर्जा प्रदान करेगा। तो आप संयम बना के रखें, अपना जो है अपना सकारात्मक और विश्वास बना के रखें और अपनी प्लानिंग के साथ चले, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। इसके अलावा लग्नेश शनि आप चाहेंगे कि आप तो मेहनत करें, संघर्ष करें, तभी आपको अच्छा परिणाम आपको देखने को मिले, क्योंकि शनि महाराज आपको तभी परिणाम देते हैं जब आप कुछ मेहनत करते हैं या संघर्ष करके उनको दिखलाते हैं, और उसमें आपको ईमानदारी रखनी बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा कंपटीशन की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उसमें भी आपको सफलता मिलने के पूरे चांसेस हैं। यानी अगर आप मेहनत करेंगे, जैसे मैंने बताया, क्योंकि द्वादश भाव के स्वामी शनि आपके लगन में बैठे हैं और आपके जो छठे भाव के स्वामी चंद्रमा हैं वो आपके मूड को दर्शाते हैं, तो अपने मूड को बिल्कुल स्थिर रखें, अपने फोकस रखें और कंसंट्रेशन लेवल बना के रखें, तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। तो दर्शकों जान लेते हैं कि कुंभ राशि वालों के लिए मार्च का महीना उनके कार्यक्षेत्र और व्यवसाय के लिए कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले हम कार्यक्षेत्र की बात करें, सरकारी विभाग में है तो अधिकारियों से आप बना के रखें, कुछ ऐसे उलझ ना जाएं, कुछ ऐसे वाद विवाद में ना पड़ें जिसकी वजह से आपको परेशानी हो जाए। इसके अलावा वो आपके खिलाफ भी जा सकते हैं। मंगल की दृष्टि आपके दशम भाव में पूर्ण तरह से पड़ रही है, तो आपको कार्यक्षेत्र में चुनौतियां तो देखने को मिलेगी, लेकिन साथ आप में आप उस चुनौतियों को पार भी कर पाएंगे। यानी आपको इतनी ऊर्जा और इतनी शक्ति मिलेगी कि आप उस चुनौतियों को फेस कर पाएँ और उसको पार भी कर जाएं, लेकिन चुनौतियां तो ज़रूर मिलेगी। इसके अलावा लग्नेश का भी सपोर्ट आपके साथ है, दशम भाव में दृष्टि उनकी पड़ रही है। नई नौकरी का भी ऑफर मिल सकता है और नई चांस नई नौकरी में ज्वाइन का भी चांसेस है। साथ ही आपकी जो वर्तमान नौकरी है उसमें भी प्रमोशन के अच्छे चांसेस बन रहे हैं। तो कुल मिला के मध्य मार्च के बाद कुछ अच्छा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। अगर आपके अधिकारी के साथ कुछ नहीं बन रही है तो उसमें भी आप धैर्य बना के रखें, उलझने से बचें, ऑफिस पॉलिटिक्स से खुद को दूर रखें और इंतज़ार करें सही समय और सही गोचर का, तो स्थिति आपके पक्ष में ज़रूर आएगी। हम बात करेंगे व्यवसाय वालों के लिए, तो व्यवसाय की बात करें तो साझेदार या पार्टनर के साथ आपको उलझने से बचना होगा। या कुछ ऐसे डील आप साइन करें तो उसमें अपने संयम से काम लें, साथ ही उसके उसके लाभ और हानि दोनों को देखकर ही उसके बारे में सोचें। अगर कुछ नया निवेश करना चाह रहे हैं तो उसके बारे में बाद में सोचें, जो पहले आपने निवेश कर रखा है उसको पहले आपको मजबूत बनाना होगा। साथ ही अगर आप अनाज से संबंधित व्यवसाय में थोड़ा गिरावट आपको देखने को मिलेगी। रियल एस्टेट में आपको कुछ उछाल आपको देखने को मिल सकता है, कुछ अच्छा प्रोजेक्ट या फ़ायदा आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मंगल आपके चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा फ़ायदा आपको देखने को मिल सकता है।
लेकिन फिर भी कुछ नया इन्वेस्टमेंट करने से काफ़ी आपको सोचना होगा, बच के चलना होगा। अब हम बात करेंगे प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन वाल वैवाहिक दंपतियों के लिए जो मार्च का महीना कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है। तो सबसे प्रेम पहले प्रेम संबंध की बात करेंगे। तो प्रेम संबंध की हम बात करें तो आपको अपने संबंध में कुछ स्थायित्व देखने को मिलेगा, क्योंकि पंचमेश बुध आपके लग्नेश के साथ लगन में ही युति बनाकर गोचर कर रहे हैं, तो कुछ अच्छा आपको देखने को मिलेगा। लेकिन साथ साथ आप ये देखिए कि अष्टमेश है, यानी कि अष्टम भाव हमेशा रुकावट पैदा करता है। कुछ अचानक ऐसे आपके प्रेम संबंध में कुछ ब्रेक आपको देखने को मिल सकता है, कुछ आपको लगेगा कि आपका संबंध बिल्कुल टूट गया है, लेकिन वो एक टेम्परेरी होगा। उसके बाद आपकी स्थिति निरंतर परिवर्तित होती रहेगी। साथ में केतु की भी दृष्टि पड़ रही है पंचम भाव में, तो इसकी वजह से आप अपने आप को खुद से उनको अपने रिलेशनशिप से उच्चाट पाएंगे, कुछ अलग पाएंगे, यानी आपका मन और कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपके प्रेम संबंध में। इसके अलावा अगर हम वैवाहिक दंपतियों की बात करें तो काफ़ी अच्छा समय तो बिताएंगे, लेकिन कुछ वाद विवाद और संघर्ष आपको देखने को मिल सकता है, खासकर जब पंचमे सप्तमेश और लग्नेश दोनों युति बना के लगन में बैठे हों तो आप अपने अहम के कारण अपने रिश्तों में कुछ ऐसी बातें कर सकते हैं, कुछ ऐसे तनाव ला सकते हैं जो आपके रिश्ते के लिए काफ़ी हानिकारक हो सकता है। साथ ही शुक्र का राहु के साथ तृतीय भाव में गोचर करना ये भी दर्शाता है कि आप किसी बाहरी आकर्षण की तरफ आकर्षित हो सकते हैं। हो सकता है किसी बाहरी रिश्ते में आप ये संबंध बनाने में रुचि रखें, लेकिन ये जो आकर्षण है ये अस्थायी रहेगा, टेम्परेरी रहेगा, ये ज़्यादा टाइम तक नहीं टिकने वाला। अब हम बात करेंगे आपके जो विवाह की अगर आप प्रयास करें तो उसमें थोड़ा संघर्ष आपको देखने को मिल सकता है, चुनौती आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर आप लगे रहेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। इसके अलावा संतान पक्ष से आपको कुछ संतोषजनक परिणाम देखने को मिलेगा। अगर संतान के लिए आप प्रयासरत हैं तो कुछ इंतजार आपको करना पड़ सकता है, कुछ शुरुआती असफलता आपको देखने को मिल सकती है। दर्शकों, आप कुछ उपाय की बात कर लेते हैं जिसे अपना कर आप उसका फ़ायदा भी उठा सकते हैं, साथ ही अपने ग्रह में जो भी नकारात्मक परिणाम दे रहे हैं उनको भी कम कर सकते हैं। तो आप ऐसे उपाय में आप कर सकते हैं कि संक्रांति के दिन, प्रत्येक संक्रांति जब भी सूर्य दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं तो उनको संक्रांति कहते हैं। तो प्रत्येक संक्रांति को आप आटा और गुड़ का दान ज़रूर करें। ये आपके सूर्य के प्रभाव को, जो नकारात्मक प्रभाव को या नेगेटिव प्रभाव को कम करेगा। इसके अलावा विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, नित्य नहीं कर सकते तो आप बृहस्पतिवार को ज़रूर करें। ये आपके आपके जो पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या क्वेरी आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही अगर आप चाहते हैं कि हम आपकी कुंडली का विश्लेषण करें तो आप हमारे नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हरे कृष्णा।